वीडियो दोस्तों पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kamal Gola Doiwala YouTube channel पर। दोस्तों आज मैं बना रहा हूँ शाही पनीर विद वाइट ग्रेवी, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल दोस्तों।
दोस्तों शाही पनीर बनाने के लिए मैंने 400 ग्राम पनीर, 2 चम्मच सौंफ, एक छोटी कटोरी दोस्तों मखाने, 12 काजू और 2 चम्मच दोस्तों मगज़ की गिरी ली है। और ये दोस्तों मैंने सब पानी में भिगो दिया है। तो दोस्तों सबसे पहले हम जो है पनीर के पीस बनाएंगे। तो पीस दोस्तों आप जैसे आपकी इच्छा हो वैसे ही बना सकते हो, लंबे बना सकते हो, गोल बना सकते हो, चौकोर बना सकते हो, तिकोने भी जैसे आपकी इच्छा।
ये देखें दोस्तों, मैंने सारे पनीर के पीस बना लिए हैं। साथ ही दोस्तों आप मखाने, काजू और मगज़, सौंफ सबको मिला के हम इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो चलें चलते हैं दोस्तों शाही पनीर बनाने के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों इसके अंदर हम 50 एम एल रिफाइंड और लगभग 40 ग्राम करीब इसके अंदर हम बटर का इस्तेमाल करेंगे दोस्तों। बटर भी दोस्तों हमने डाल दिया है और बटर भी हमारा बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों मेल्ट हो चुका है। तो सबसे पहले दोस्तों इसके अंदर हम लगाएंगे साबुत मसाले। तो दोस्तों एक इसके अंदर हमने तेज़पत्ता डाल दिया है। साथ ही दोस्तों 1 टीस्पून जीरा, दोस्तों 2 इसके अंदर लौंग, 4-5 काली मिर्चें, एक बड़ी इलायची और 2 दोस्तों छोटी इलायची, साथ ही एक टुकड़ा दोस्तों दालचीनी का, वो भी दोस्तों मैंने इसके अंदर डाल दिया है। दोस्तों ये 2 मीडियम साइज़ के प्याज मैंने लिए थे, इनको मैंने एक पेस्ट बना लिया है। अब बहुत अच्छे तरीके से इसे दोस्तों हम अब भून लेंगे, क्योंकि आज मैं बना रहा हूँ sahi paneer with white gravy restaurant style. साथ ही दोस्तों 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, वो भी दोस्तों हमने इसके अंदर डाल दिया है। और ये देखें आप, प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा कितने बेहतरीन तरीके से दोस्तों इस समय भुन चुका है। तो दोस्तों स्वाद अनुसार आप इसके अंदर नमक डाल दीजिए। मैंने 2 टेबल स्पून नमक का दोस्तों इस्तेमाल किया है। ये देखें दोस्तों, नमक डालने से दोस्तों प्याज हमारी बहुत जल्दी हो जाती हैं। तो ये देखें दोस्तों प्याज हमारी कितने अच्छे तरीके से इस समय हो रही हैं। ये देखें, बहुत ही प्यारी, बहुत ही यूनिक रेसिपी। तो दोस्तों इस समय इसके अंदर हम लगा रहे हैं 1 टीस्पून वाइट पेपर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर और दोस्तों 1 टीस्पून गरम मसाला। ये भी दोस्तों हमने इसके अंदर डाल दिया है और बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों इसे मैं भून रहा हूँ। साथ ही दोस्तों 1 चम्मच कसूरी मेथी क्रश करके, वो भी दोस्तों हमने इसके अंदर डाल दी है। ये देखिए आप दोस्तों, घर की जमी हुई दही है मेरे पास, अगर आपके पास ना हो तो आप बाज़ार से भी मंगा सकते हैं। अगर खट्टी हो तो दोस्तों 1 चम्मच, घर की हो तो 2 बड़ी चम्मच दोस्तों मैंने इसके अंदर डाल दी है। गैस का फ्लेम दोस्तों हम हाई करके 2 मिनट तक इसे बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों हमें भूनना है। अब ये देखें दोस्तों आप, कितने बेहतरीन तरीके से हमारा मसाला दोस्तों इसमें भुन चुका है। और ये देखें आप, बिल्कुल ऑयल भी हमारा बिल्कुल सेपरेट हो गया दोस्तों। बहुत ही प्यारी, बहुत ही यूनिक रेसिपी है दोस्तों। ये काजू, मखाने और मगज़ का जो पेस्ट हमने बनाया था वो भी दोस्तों हमने इसके अंदर डाल दिया है। दोस्तों जार को बहुत अच्छे तरीके से आप पानी से धो लीजिए और वो सारा पानी दोस्तों हम इसी के अंदर डाल देंगे, क्योंकि किचन में कुछ भी सामान दोस्तों कभी वेस्ट नहीं होता। ये देखें आप, बहुत ही प्यारी रेसिपी है दोस्तों। गैस का फ्लेम दोस्तों हम हाई कर देंगे और दो से तीन मिनट तक दोस्तों इसे अब हम भून लेंगे। बहुत ही प्यारी, बहुत ही टेस्टी रेसिपी दोस्तों। मेरी कोशिश होती है दोस्तों कि मैं हर रोज़ आपके लिए एक नई रेसिपी लेके हाजिर होता हूँ। तो ये देखें दोस्तों, मसाला हमारा कितने अच्छे तरीके से भुन चुका है। तो दोस्तों इसके अंदर दो चम्मच मैंने अमूल क्रीम का इस्तेमाल किया है। अगर घर की मलाई हो तो दोस्तों वो भी आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये देखें आप, क्रीम डाल के दोस्तों इसे हम एक दो मिनट तक और अच्छी तरीके से भून लेंगे। बहुत ही प्यारी, बहुत ही यूनिक रेसिपी दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, शाही पनीर विद वाइट ग्रेवी। तो दोस्तों अब ग्रेवी हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो इसके अंदर दोस्तों मैंने पनीर भी डाल दिया है और पनीर डालने के बाद दोस्तों इसे हम बहुत अच्छे तरीके से अब चला देंगे। ये देखें आप, बहुत ही प्यारी, बहुत ही यूनिक रेसिपी दोस्तों है। टाइम लगता है दोस्तों, लेकिन रेसिपी का अपना एक टेस्ट होता है जब उसको हम पूरे दिल से बनाते हैं। तो रेस्टोरेंट स्टाइल शाही पनीर जो मैं आज आप लोगों के लिए बना रहा हूँ दोस्तों, ये एक चम्मच इलायची पाउडर है। इसको दोस्तों हम चीनी में डाल के पीस लेते हैं ताकि हमने रेस्टोरेंट स्टाइल बना रहे हैं तो हल्का सा मिठासपन, अगर आपको ना पसंद हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। खाली आप इलायची पाउडर डाल दीजिए या इलायची डाल दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों। तो वो भी दोस्तों मैंने डाल के इसको बहुत अच्छे तरीके से मिला दिया है। तो दोस्तों आधा गिलास दूध और आधा गिलास पानी, दोनों चीज़ दोस्तों मैंने इसके अंदर डाल दी हैं। गैस का फ्लेम दोस्तों हम हाई कर देंगे और इसे दोस्तों दो से तीन मिनट तक हम पकाएंगे। ये देखें दोस्तों, बहुत ही प्यारी, बहुत ही यूनिक रेसिपी है दोस्तों। ये देखें हमारा बॉयल भी दोस्तों इसमें आ चुका है। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक करना, कमेंट करना, चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब भी करना। अपना प्यार आप इसी तरीके से दोस्तों बनाए रखें। ये देखें दोस्तों, दोस्तों ये केसर वाला दूध है। एक हमने आठ दस दाने केसर के लेके दूध में दोस्तों मैंने भिगो दिए थे। इससे एक अलग ही दोस्तों फ्लेवर आ जाएगा हमारा पनीर के अंदर। ये देखें आप, वो भी दोस्तों मैंने इसके अंदर डाल दिया है। साथ ही दोस्तों तीन हरी मिर्चें, इनको मैंने बीच में से चॉप कर लिया है। ये डालना दोस्तों बहुत ज़रूरी है, इससे आपके पनीर में एक, एक बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा दोस्तों मिर्चों का। साथ ही दोस्तों वन टीस्पून जीरा पाउडर, वो भी दोस्तों मैंने डाल दिया है।
और बहुत डाल के इसे बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों मिक्स कर देंगे। अब ये देखें आप, तो दोस्तों अब शाही पनीर हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इस समय दोस्तों इसके अंदर हम हरा धनिया भी लगाएंगे। हरा धनिया दोस्तों लगाना बहुत ज़रूरी है। तो ये देखें दोस्तों बॉयल हमारा बहुत अच्छे तरीके से आ गया है। ये देखें बहुत ही प्यारी रेसिपी है दोस्तों, बहुत ही प्यारी। दोस्तों ये 10-12 किशमिश के दाने हैं, ये भी मैंने डाल दिया है। और साथ ही दोस्तों हर सब्जी की जान हरा धनिया, वो भी दोस्तों मैंने डाल दिया है। और बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों आप इसे आप मिला दीजिए और हमारा शाही पनीर विद वाइट ग्रेवी दोस्तों बिल्कुल अब रेडी हो चुका है। तो दोस्तों अब मैं इसे आपको सर्व करके दिखाता हूँ। ये देखें आप, बहुत ही प्यारी रेसिपी है दोस्तों, <clears throat> बहुत प्यारी। तो चलो चलते हैं दोस्तों इसे सर्व करने के लिए। तो उसके लिए दोस्तों आप कोई प्लेट बॉल जो भी आपको लेना है वो ले लीजिए आप। और उसके अंदर दोस्तों जो है मैं इसे सर्व कर रहा हूँ। तो ये देखें दोस्तों, रेस्टोरेंट बिल्कुल रेस्टोरेंट के तरीके से दोस्तों ये पनीर आज बन के आया है। देखें ग्रेवी कितनी लटपटी ग्रेवी दोस्तों बनी है बिल्कुल घर पे। आप इसे ज़रूर दोस्तों ट्राई करें। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। अपना प्यार आप इसी तरीके से देते रहें। दोस्तों गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा हरा धनिया मोड़ डाल देंगे इसके अंदर, ये देखें आप। तो आप दोस्तों रेसिपी को रोटी से खाएं, चावल से खाएं, जिस मर्जी चीज़ से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों धन्यवाद। जय लक्ष्मण सिद्ध बाबा की।